नमस्कार, गुड मॉर्निंग। prakhar gs के इस वीडियो सेशन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम लोग eduteria 5000 plus MCQs का जो बुक आया था उसके क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे और इस वीडियो में हम लोग उसके पहले सेट का डिस्कशन करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। पहला क्वेश्चन है, भारत के साथ व्यापार करने का चार्टर महारानी एलिजाबेथ द्वारा कब दिया गया था? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी 31 दिसंबर सन 1600 ईस्वी में। 31 दिसंबर 1600 में ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ ने भारत के साथ व्यापार करने का एक चार्टर प्रस्तुत किया था जिसे ईस्ट इंडिया कंपनी को दिया गया था। ईस्ट इंडिया कंपनी ने इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ प्रथम, ये जो चार्टर दी थी ये एलिजाबेथ प्रथम थी, एलिजाबेथ प्रथम से एक चार्टर प्राप्त किया था। इसने कंपनी को दूसरे ब्रिटिश व्यापारियों से प्रतिस्पर्धा के बिना पूर्वी देशों में व्यापार करने का एकमात्र अधिकार दिया था। इस चार्टर ने पूर्वी देश अर्थात ब्रिटेन के पूरब में स्थित देशों के साथ व्यापार करने के लिए वहाँ की महारानी एलिजाबेथ प्रथम ने प्रथम ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को एक चार्टर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के प्रारंभ से ही उग्र राष्ट्रवादियों का भी वर्ग था जिसमें निम्न में से कौन शामिल नहीं थे? उग्र राष्ट्रवादी यानी कि क्रांतिकारियों का एक वर्ग था, इनमें शामिल नहीं थे गोविंद रानाडे, महादेव गोविंद रानाडे, ये क्रांतिकारियों में शामिल नहीं थे। बाकी इन चार ऑप्शनों में बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय और बिपिन चंद्र पाल, ये तीनों क्रांतिकारी थे। इन्हें संयुक्त रूप से लाल बाल और पाल कहा जाता है, लाल बाल और पाल कहा जाता था। गोविंद रानाडे, महादेव गोविंद रानाडे ये उग्र राष्ट्रवादी नहीं थे। अठारह सौ इक्यानवे में महादेव गोविंद रानाडे ने अठारह सौ इक्यानवे में विडो मैरिज एसोसिएशन की स्थापना की थी और Deccan education association, widow marriage association और दक्कन एजुकेशन एसोसिएशन की स्थापना महादेव गोविंद रानाडे ने की थी। अठारह सौ सड़सठ में, अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में इन्होंने प्रार्थना समाज की स्थापना की आत्माराम पांडुरंग के साथ मिलकर। महादेव गोविंद रानाडे अठारह सौ सड़सठ में आत्माराम पांडुरंग के साथ मिलकर प्रार्थना समाज की स्थापना की थी अठारह सौ सड़सठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1916 में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच लखनऊ समझौता हुआ, उनके कौन से परिणाम बाद में घातक सिद्ध हुए? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कांग्रेस द्वारा मुसलमानों के प्रति संतुष्टिकरण की नीति का आरंभ।
1916 के लखनऊ अधिवेशन में, लखनऊ अधिवेशन में जिसकी अध्यक्षता की थी अंबिका चरण मजमूदार ने। लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता की थी अंबिका चरण मजमूदार ने और इन्हीं के अध्यक्षता में मुस्लिम लीग और मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच 1916 में समझौता हुआ था और इस समझौते के बाद से जो परिणाम निकला था उसे कांग्रेस ने 29 दिसंबर 1930 को स्वीकार कर लिया। कांग्रेस ने 29 दिसंबर 1930 को स्वीकार किया, जबकि मुस्लिम लीग 31 दिसंबर 1930 को स्वीकार किया था। 1916 में ही इस कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में जो कांग्रेस कभी नरम दल और गरम दल में बंट गई थी, एक बार पुनः उनका एकीकरण होता है। 1916 में नरम दल और गरम दल मिल जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तिगत सत्याग्रह किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ था? व्यक्तिगत सत्याग्रह हुआ था लिनलिथगो के काल में। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर, ऑप्शन नंबर सी। व्यक्तिगत सत्याग्रह जो महात्मा गांधी द्वारा चलाया गया था, ये 1940 से 41 के बीच में यह व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन चला था। इस आंदोलन में, व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन में क्या हुआ था? व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन में वहाँ के स्थानीय जिलाधिकारी को पत्र के माध्यम से उन्हें विरोध के लिए सूचित करना था ताकि वो आके खुद से गिरफ्तार करे। और इस तरह व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन में प्रथम सत्याग्रही जो गिरफ्तार हुए वे थे विनोबा भावे। विनोबा भावे प्रथम सत्याग्रही थे। दूसरे सत्याग्रही थे जवाहरलाल नेहरू और तीसरे सत्याग्रही थे ब्रह्मदत्त। यह इस व्यक्तिगत सत्याग्रह के अंतर्गत बिहार में भी आंदोलनकारियों ने स्वयं की अब खुद की गिरफ्तारी दी, जिसमें से बिहार में इस व्यक्तिगत सत्याग्रह के आंदोलन, व्यक्तिगत सत्याग्रह के दौरान गिरफ्तार होने वाले पहले सत्याग्रही थे श्री कृष्ण सिंह, श्री कृष्ण सिंह और दूसरे सत्याग्रही थे अनुग्रह नारायण सिन्हा, अनुग्रह नारायण सिन्हा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पूर्ववर्ती संस्थाओं में सबसे पहली और प्रमुख संस्था कौन थी? सही उत्तर option number C, British India Association. भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पूर्ववर्ती संस्थाओं में सबसे पहली और प्रमुख संस्था थी ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन। यह जो ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन थी, यह land, land holders society, लैंड होल्डर्स सोसाइटी और British India society, land holders society और ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी के मिलने से बनी थी ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन, जिसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पूर्ववर्ती संस्थाओं में सबसे पहली और महत्वपूर्ण संस्था माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइमन कमीशन की सिफारिशों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सही कथन का चयन करना है तो इसका सही कथन, सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, इसने केंद्र में द्विसदनीय विधायिका के उन्मूलन का सुझाव दिया था। साइमन कमीशन ने केंद्र में द्विसदनीय विधायिका के उन्मूलन का सुझाव दिया था। साइमन कमीशन जिसका गठन हुआ था, साइमन कमीशन जिसका गठन हुआ था आठ नवंबर, आठ नवंबर 1927 को साइमन कमीशन का गठन हुआ था और यह भारत पहुंचा था तीन फरवरी, तीन फरवरी 1928 को। साइमन कमीशन का गठन हुआ था 8 नवंबर 1927 को और यह भारत पहुंचा 3 फरवरी 1928 को। इसी साइमन कमीशन का विरोध करने के क्रम में लाला लाजपत राय पर लाठियों से हमला किया गया था, जिसके बाद से उनकी मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Dada Bhai Naoroji British House of Commons के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय थे। उन्होंने किस पार्टी के टिकट पर चुनाव जीता था? सही उत्तर option number D, Liberal Party के चुनाव पर। लिबरल पार्टी के टिकट पर उन्होंने ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स के लिए चुनाव जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत पर हूणों का प्रथम आक्रमण किस शासक के समय हुआ था? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, स्कंदगुप्त। भारत पर हूणों का आक्रमण हुआ था स्कंदगुप्त के समय में। स्कंदगुप्त के समय में चार सौ अंठावन ईस्वी में, चार सौ अंठावन ईस्वी में भारत पर हूणों का आक्रमण हुआ था स्कंदगुप्त के समय में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एहोल अभिलेख किस शासक से संबंधित है? तो एहोल अभिलेख संबंधित है पुलकेशिन द्वितीय से। एहोल अभिलेख संबंधित है पुलकेशिन द्वितीय से। इस एहोल अभिलेख में पुलकेशिन द्वितीय के विजय का वर्णन किया गया है, जिसने हर्षवर्धन की, जिसने हर्षवर्धन पर विजय पाई थी। पुलकेशिन द्वितीय के हर्षवर्धन पर विजय का वर्णन किया गया है एहोल अभिलेख में। और इस एहोल अभिलेख के जो रचयिता थे, यानी कि एहोल अभिलेख का जिस, एहोल अभिलेख जिसने लिखा था वे थे जैन कवि जैन कवि रवि वर्मा, रवि कीर्ति। जैन कवि रवि कीर्ति ने ऐहोल अभिलेख का निर्माण किया था और इस ऐहोल अभिलेख में पुलकेशिन द्वितीय के हर्षवर्धन पर विजय का वर्णन किया गया है। सत्यमेव जयते। नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्यमेव जयते किस उपनिषद में संग्रहित है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी मुंडकोपनिषद में। सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद में संग्रहित है। इसी सत्यमेव जयते को भारत के स्वतंत्रता के बाद भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य बनाया गया, जो मुंडकोपनिषद से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महावस्तु महात्मा बुद्ध का जीवन वृतांत है, इसका संबंध किस शाखा से है? यानी कि बौद्ध धर्म के किस शाखा से है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, बौद्ध धर्म के महायान शाखा से। महावस्तु जिसमें महात्मा बुद्ध का जीवन वृतांत है, यह बौद्ध धर्म के महायान शाखा से संबंधित है। यह जो बौद्ध धर्म के बौद्ध धर्म के जो संस्कृत में रचित ग्रंथ हैं, जो उनमें से ये महावस्तु एक प्रमुख ग्रंथ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर द्वारा बनाए गए उपासना भवन का क्या नाम था? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, इबादत खाना। अकबर ने इबादत खाना का स्थापना किया था। इबादत खाना का स्थापना किया था 1575 ईस्वी में। कहाँ पे? फतेहपुर सीकरी में। फतेहपुर फतेहपुर सीकरी में अब अकबर ने एक इबादत खाना का स्थापना किया था। यहाँ विभिन्न धर्मों के शिक्षाओं पर एक साथ बैठकर चर्चाएं होती थीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुप्रसिद्ध संगीतकार तानसेन और बैजू बावरा किसके शासनकाल से संबंधित हैं? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, अकबर के शासनकाल से संबंधित हैं। सुप्रसिद्ध संगीतकार तानसेन, तानसेन जिसका नाम रामतनु था, तानसेन का वास्तविक नाम रामतनु था, यह अकबर के नवरत्नों में शामिल है। अकबर के नवरत्न में शामिल है तानसेन। और बैजू बावरा उसी समय अकबर के शासनकाल के ही समय बैजू बावरा ग्वालियर के एक राजा थे मान सिंह, जिसके दरबार में गायक था गायक था। तो तानसेन और बैजू बावरा दोनों अकबर के समकालीन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यू कैटल पोर्ट जो दुनिया का सबसे बड़ा कोयला निर्यातक बंदरगाह है, यह किस देश में स्थित है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, ऑस्ट्रेलिया में। न्यू कैटल पोर्ट जो दुनिया का सबसे बड़ा कोयला निर्यातक बंदरगाह है, यह ऑस्ट्रेलिया में स्थित है।
और दुनिया का सबसे बड़ा कोयला उत्पादक देश चीन है। वर्तमान में दुनिया का सबसे बड़ा कोयला उत्पादक देश चीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देशांतर रेखाओं के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, देशांतर के मध्य सर्वाधिक दूरी विषुवत रेखा पर होती है। देशांतर के मध्य सर्वाधिक दूरी विषुवत रेखा पर होती है और देशांतर पृथ्वी पर देशांतर रेखाओं की कुल संख्या 360 है। देशांतर रेखा जो पृथ्वी पर उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाती है, उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाती है, इसे देशांतर रेखा कहते हैं। यह इस देशांतर रेखा की संख्या पृथ्वी पर टोटल 360 है। और जीरो डिग्री देशांतर रेखा को ग्रीनविच रेखा कहा जाता है। जीरो डिग्री देशांतर रेखा को ग्रीनविच का रेखा कहा जाता है और ठीक इसके विपरीत, इस जीरो डिग्री देशांतर रेखा के ठीक विपरीत 180 डिग्री देशांतर रेखा, 180 डिग्री देशांतर रेखा है, जिसे समय रेखा भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर से शुरू कर दक्षिण की ओर दी गई पहाड़ियों का सही अनुक्रम कौन सा है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, नल्लामलाई पहाड़ियां। सबसे उत्तर में है नल्लामलाई पहाड़ियां जो आंध्र प्रदेश में है। उसके बाद से जावदी पहाड़ियां, नल्लामलाई पहाड़ी के नीचे है, जावदी पर नीचे अर्थात कि दक्षिण में है। जावदी पहाड़ियां जो तमिलनाडु में है, जावदी पहाड़ी के दक्षिण में है नीलगिरी पहाड़ियां, ये भी तमिलनाडु में है, और अन्नामलाई ये भी तमिलनाडु में है। तो उत्तर से दक्षिण की ओर सबसे उत्तर में नल्लामलाई और सबसे दक्षिण में अन्नामलाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अपने मार्ग बदलने के लिए प्रख्यात है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, बिहार की कोसी नदी, जिसे बिहार का शोक कहा जाता है। यह अपना मार्ग बदलने के लिए बहुत ही विख्यात नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मृदा प्रारूप में लोहे के अतिरिक्त मात्रा होने के कारण और अनुर्वर हो जाती है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, लेटेराइट मिट्टी। लेटेराइट मिट्टी जिसमें लोहे की बहुत ही अधिक मात्रा होती है और इसी लोहा की अधिक मात्रा होने के कारण यह मिट्टी उपजाऊ नहीं रह पाती है। यह जो लेटेराइट मिट्टी है यह चट्टानों के टूट फूट से बनी होती है, जिसमें लोहा, एल्युमिनियम, चूना आदि की प्रधानता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? प्रकाश के संबंध में सत्य कथन है, यह एक विद्युत चुंबकीय तरंग होती है, प्रकाश सही है। यह कण, यह एक कण प्रकृति की होती है, सही है। यह ऊर्जा का एक रूप है, प्रकाश सही है। इसलिए सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बायोगैस संयंत्र में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया होती है? बायोगैस संयंत्र में किण्वन प्रक्रिया होती है। यह जैव रासायनिक क्रिया है। किण्वन एक जैव रासायनिक क्रिया है जिसमें जटिल कार्बनिक यौगिक सूक्ष्म सजीवों की सहायता से सरल कार्बनिक यौगिकों में विघटित हो जाते हैं। इस क्रिया में ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है और इससे अल्कोहल और शराब बनता है। इसी किण्वन की प्रक्रिया से अल्कोहल और शराब का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वर्ग में ऊपर से नीचे की ओर जाने पर परमाणु के आकार, परमाणु का आकार बढ़ता है। एक वर्ग में ऊपर से नीचे की ओर जाने पर परमाणु का आकार बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में प्रकाश की विसरण का कारण क्या है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, धूलकण। वायुमंडल में प्रकाश की विसरण का कारण है धूलकण। किसी भी नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी भी यौगिकों का ऑक्सीकरण संख्या क्या होता है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, जीरो। किसी भी यौगिकों का ऑक्सीकरण संख्या होता है जीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्प विषरोधी सुई किस तत्व का एक यौगिक है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, स्वर्ण यौगिक। सर्प विषरोधी सुई किस तत्व का एक यौगिक है? तो सही उत्तर स्वर्ण यौगिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाब का बीमीय सूत्र क्या होता है? सही उत्तर option number B, M L minus one T minus two. दाब का बीमीय सूत्र होता है M L minus one T minus two. दाब का बीमीय सूत्र होता है M L to the power minus one T to the power minus two. Next question है, जैव शैल क्या है? तो सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, कोयला। जैव शैल कोयला को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यादाश्त का संबंध मस्तिष्क के निम्न में से किस भाग से होता है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, सेरेबेलम। यादाश्त का संबंध मस्तिष्क का एक भाग होता है सेरेबेलम, जिससे यादाश्त का संबंध होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक जीवाश्म पक्षी का नाम बताएं जो एक पक्षी की तरह तो दिखता है लेकिन सरीसृप के जैसे अन्य विशेषताएं होती हैं। सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, आर्कियोप्टेरिक्स, जो एक पक्षी की तरह दिखता है लेकिन सरीसृप जैसे इसकी अन्य विशेषताएं होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, ऑक्सीजन। मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व है ऑक्सीजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिपथ के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच विभवांतर मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वोल्ट मीटर का प्रयोग किया जाता है। विद्युत परिपथ के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच में विभवांतर मापने के लिए वोल्ट मीटर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों का निलंबन कौन कर सकता है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भारत का राष्ट्रपति। आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों का निलंबन कर सकता है भारत का राष्ट्रपति। राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान आर्टिकल 20 और 21, राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21 को सब को निलंबित नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राकलन समिति के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, एक वर्ष का होता है। प्राकलन समिति के सदस्यों का कार्यकाल होता है एक वर्ष और इस प्राकलन समिति में सभी सदस्य, इस प्राकलन समिति के सभी सदस्य लोकसभा से संबंधित होते हैं, लोकसभा के सांसद होते हैं और इसके सदस्यों की टोटल संख्या होती है तीस। प्राकलन समिति में सदस्यों की संख्या तीस होती है। इसके सभी सदस्य लोकसभा के सदस्य होते हैं और इसका कार्यकाल होता है एक वर्ष। और आमतौर पर प्राकलन समिति का जो अध्यक्ष होता है वह लोकसभा में विपक्ष का नेता होता है। विपक्षी पार्टी विपक्षी पार्टी के किसी नेता को प्राकलन समिति का अध्यक्ष बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके अनुमोदन से भारत की संचित निधि से पैसा निकाला जाता है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, भारत की संसद के अनुमोदन से भारत के संचित निधि से पैसा निकाला जा सकता है। सरकार को मिलने वाले सभी राजस्व, सरकार को मिलने वाले सभी राजस्व जैसे सीमा शुल्क, उत्पाद शुल्क, आयकर, संपदा शुल्क या अन्य कर एवं शुल्क, ऋणों की वसूली से प्राप्त धन आदि सभी भारत की संचित निधि में जमा होते हैं और जिसे भारत की संसद के अनुमोदन से इस संचित निधि में जमा धन को निकाला जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में विधि के समक्ष समता किस देश के संविधान से लिया गया था? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, ब्रिटेन के संविधान से। भारतीय संविधान में विधि के समक्ष समता ब्रिटेन के संविधान से लिया गया था। विधि के समक्ष समता के अतिरिक्त संसदीय सरकार, एकल नागरिकता, विधायी प्रक्रिया आदि भी ब्रिटेन के संविधान से ही लिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान संशोधन प्रक्रिया संविधान के किस भाग में उल्लेखित किया गया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी, भाग 20 में। भाग 20 में संविधान संशोधन प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक और सूची दो का सही मिलान करें। एक तरफ सूची दो में अनुसूची का नाम दिया गया है और सूची एक में उससे संबंधित विषयों का नाम दिया गया है। तो भाषाओं का उल्लेख आठवीं अनुसूची से संबंधित है, दल बदल निरोध अधिनियम दसवीं अनुसूची से संबंधित है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम ग्यारहवीं अनुसूची से और भूमि सुधार एवं अधिग्रहण संबंधित अधिनियम संबंधित है नौवीं अनुसूची से। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1833 के चार्टर अधिनियम के तहत प्रथम विधि आयोग का गठन किसके अध्यक्षता में किया गया था? सही उत्तर option number B Lord Macaulay के अध्यक्षता में। 1833 के चार्टर अधिनियम के तहत प्रथम विधि आयोग का गठन किया गया था मैकाले के अध्यक्षता में। और इसी 1833 के चार्टर अधिनियम के तहत चाय और चीन के साथ व्यापार को छोड़कर कंपनी का व्यापारिक एकाधिकार समाप्त कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी औषधि या क्रांति प्याज और झींगा उत्पादन से संबंधित है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी गुलाबी क्रांति। गुलाबी क्रांति संबंधित है औषधि से, प्याज और झींगा उत्पादन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन दो संस्थानों को ब्रेटन वुड्स जुड़वा के नाम से जाना जाता है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी आईएमएफ और विश्व बैंक। आईएमएफ और विश्व बैंक को ब्रेटन वुड्स जुड़वा के नाम से जाना जाता है, क्योंकि ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के बाद से ही इन दोनों का गठन हुआ था। आईएमएफ क्या करता है? व्यापक आर्थिक और वित्तीय स्थिरता पर ध्यान केंद्रित करता है, जबकि विश्व बैंक दीर्घकालीन आर्थिक विकास और गरीबी में कमी पर ध्यान केंद्रित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ उनचास में। उन्नीस सौ उनचास में भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था और भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना हुई थी एक अप्रैल एक अप्रैल 1935 को, एक अप्रैल 1935 को। यंग एंड हिल्टन कमेटी के सिफारिश पर भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना की गई थी, जिसका राष्ट्रीयकरण हुआ था उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदू राष्ट्र का विचार मूलतः किसका है? सही उत्तर option number A B D Savarkar, अर्थात विनायक दामोदर सावरकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में आयकर है। भारत में आयकर है प्रत्यक्ष और प्रगतिशील कर। प्रत्यक्ष कर और प्रगतिशील कर। भारत में आयकर को प्रत्यक्ष कर और प्रगतिशील कर माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुचिपुड़ी किस राज्य का लोक नृत्य है? सही उत्तर हो जाएगा option number D Andhra Pradesh. Kuchipudi Andhra Pradesh से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमानी उत्तम परब, हिमानी उत्तम परब का संबंध किस खेल से है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी मलखंभ से। हिमानी उत्तर परब का संबंध है मलखंभ खेल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निपख आंदोलन के प्रणेता कौन थे? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी दादू दयाल। निपख आंदोलन के प्रणेता थे Dadu Dayal. Option number C सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रकमा सिक्का किसने चलाया था? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए ग्रीकों ने।
द्रकमा सिक्का चलाया था ग्रीकों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाढ़ के दौरान हर वर्ष नए एलुवियम का जमाव जो मिट्टी की उर्वरता को बढ़ा देता है, संबंध इसे कहते हैं खादर मिट्टी। बाढ़ के दौरान हर वर्ष नए एलुवियम का जमाव जो मिट्टी की उर्वरता को बढ़ा देता है खादर मिट्टी कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह समुद्री सीमा जहां तापमान तेजी से कम होता है, वह समुद्री सीमा जहां तापमान तेजी से कम होता है उसे थर्मोक्लाइन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेसल मापदंड संबंधित है, तो बेसल मापदंड संबंधित है बैंकिंग क्षेत्र से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लिश में पहली बार औद्योगिक क्रांति शब्द का प्रयोग किसने किया था? सही उत्तर option number D Arnold Toynbee ने। इंग्लिश में पहली बार औद्योगिक क्रांति शब्द का प्रयोग किया था अर्नाल्ड टॉयनबी ने। धन्यवाद।